नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप लोगों का एक बार फिर से आप लोगों के अपने चैनल BSA Tricky Classes में। तो भाई कैसे हैं आप लोग, एक बार फटाफट से बता दीजिए भाई। तो उम्मीद करता हूं पढ़ाई लिखाई आप लोग की बहुत बढ़िया चल रही होगी, तैयारी एकदम लल्लन टॉप लेवल पर चल रही होगी। तो अब रेलवे का पेपर आ चुका है और रेलवे ग्रुप डी का पेपर 23 फरवरी को होगा, यानी कि कितने दिन बचे हैं शेष आपके पास अभी जो है 69 डेज का अभी टाइम है। तो अंतिम 69 डेज की जो पढ़ाई बची है, अब हम लोग बात करेंगे मैथ। 25 सवाल केवल मैथ के करने हैं, एकदम लल्लन टॉप तरीके से कर देंगे। जीके के केवल 20 क्वेश्चन होंगे, जिसमें ज़्यादातर करंट और स्टैटिक होगी। साइंस के 25 होंगे और रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होंगे। <clears throat> ठीक है, तो किस तरीके से आप अपने आप को बेहतर कर सकते हो, रेलवे के पेपर उठाओ एक लाइन से और अंतिम सिरे तक उसको उठाकर खत्म कर दो। शुरू से उठाओ, लास्ट वाले पेज तक सारे पेपर को लगा डालो। समझ में आ रहा है आपको? तो ऐसे होगा आपका सिलेक्शन। अगर आप रेलवे की पेपर की रेल बनाना चाहते हैं, अगर आप रेलवे के पेपर की रेल बनाना चाहते हैं तो जल्दी से आ जाइए, क्लास को शेयर कर दीजिए, सपोर्ट करते रहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। जय बीएसए, जय BSA CLASS, और करते हैं दोस्तों आज की इस क्लास की शुरुआत। तो पहला सवाल विज्ञान। दोस्तों शुरुआत हम लोग विज्ञान से करेंगे। कुछ हम लोग यहाँ पर साइंस के इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन देखेंगे कि साइंस में क्या आता है, फिर हम लोग जाएंगे मैथ पर, फिर रीजनिंग, फिर होगी जीके। ठीक है, चलिए तो पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? देखिए दोस्तों, हाइड्रोजन जो है आपका हाइड्रोजन, ये एक ऐसा ईंधन है जो बहुत ही ना के बराबर पर्यावरणीय प्रदूषण को उत्पन्न करता है, क्योंकि हाइड्रोजन जल जाएगा, ऑक्सीजन रिलीज कर देगा। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? हाइड्रोजन। क्लियर है? हाइड्रोजन सल्फाइड या हाइड्रोजन क्लोराइड की तुलना में जल का उच्च क्वथनांक किसके कारण है? देखिए हाइड्रोजन सल्फाइड या हाइड्रोजन क्लोराइड की तुलना में जल का उच्च क्वथनांक हाइड्रोजन आबंधन के कारण है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ठीक है, तो जिनका भी आंसर आ रहा है बॉन्डिंग, बिल्कुल करेक्ट है, सही जवाब होगा बॉन्डिंग। <clears throat> एससी अड़सठ होगा जीडी में, कोई बताओ मुझे। बिल्कुल चौधरी जी, भागना शुरू कर दीजिए। और मैं यहाँ पर भी लालटेन लेकर ही दौड़ा रहा हूँ आपको। तो पहला वाला एग्जाम आपका क्लियर हो चुका है, मान के चलिए आप, और अब दौड़ना शुरू कर दीजिए। हो सकता है लालटेन उठाकर दौड़ना सुबह सुबह शुरू कर दीजिए। सुबह चार बजे निकल जाया करो दौड़ने के लिए लालटेन लेकर। ठीक है, आगे बढ़े, <clears throat> अगला सवाल देखिए आपके सामने आपको दिया गया है, किसी तत्व के रासायनिक गुण, प्यारे साथियों किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन तय करता है? तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या। याद रखिएगा कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसी तत्व के रासायनिक गुण को तय करती है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो जिनका भी आंसर आ रहा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बिल्कुल करेक्ट है, सही जवाब होगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। चलिए अगला सवाल दोस्तों, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? अभी मैंने आपको पढ़ाया कि जीरो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, सूत्रकणिका भी नहीं होती है, तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा हरित शैवालों में। <clears throat> ठीक है, तो जिनका भी आंसर आ रहा है हरित शैवाल बिल्कुल परफेक्ट है। तो माइटोकॉन्ड्रिया हरित शैवालों में अनुपस्थित होता है, जबकि लाल शैवालों में, भूरे शैवालों में और विषाणुओं में पाया जाता है। तो केवल किसमें नहीं होता है? ग्रीन एल्गाई में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हरित शैवाल में। यदि दूरी समय आलेख एक वक्र होता है तो ये किस चीज को बता रहा है? अगर दूरी, डिस्टेंस और टाइम, अगर ये आपका जो है एक वक्र में है, ध्यान दीजिएगा कर्व में जा रहा है, तो ये किस बात को शो कर रहा है? तो ये बता रहा है असमान चाल को। अगर ये वक्र में है दोस्तों तो ये चीज दिखा रही है कि चाल आपकी असमान है, घट रही है, बढ़ रही है। ठीक है ना, कभी देखिए बढ़ी कभी घटी। तो दोस्तों चाल जो है आप लोगों की क्या है, ये आप लोगों की दोस्तों क्या है, कभी बढ़ रही है तो कभी घट रही है, कभी बढ़ रही है तो कभी घट रही है। बात समझ में आ रही है दोस्तों? अगर ये वक्र में है तो, तो जिनका भी आंसर आ रहा है अनइवन स्पीड बिल्कुल राइट है, आपका सही जवाब है option number D. Next question, संकरित आपंक उपचार को क्या बोलते हैं? देखिए दोस्तों संकरित आपंक उपचार को जैविक उपचार बोलते हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट। ठीक है, तो जिनका भी आंसर आ रहा है बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग। दूध में कौन सा प्रोटीन शर्करा युग्म होता है? <clears throat> देखिए दूध में, दूध में आपका केसीन प्रोटीन होता है, दूध में आपका केसीन प्रोटीन होता है। दूध में विद्यमान शर्करा को लैक्टोज बोलते हैं। दूध का जो मीठापन होता है, तो दूध का जो मीठापन होता है वो होता है लैक्टोज की वजह से होता है। दूध में प्रोटीन केसीन होता है। और जनरली जो है पशुओं के प्रति लीटर दूध में 30 से 35 ग्राम प्रोटीन होता है। जनरली जो दूध होता है उसमें 30 से 35 ग्राम तक प्रोटीन होता है और हर व्यक्ति को अपने वजन के हिसाब से ग्राम में प्रोटीन लेना चाहिए। अगर आप 80 किलो के हैं तो आपको 80 ग्राम जो है प्रोटीन की आवश्यकता रहती है डेली। तो डेली अपने वजन के ग्राम के बराबर आप प्रोटीन लिया कीजिए, <clears throat> जो आप लोग के मेंटली और आप लोगों के <clears throat> मेंटली ग्रोथ के लिए भी ज़रूरी है दोस्तों, और फिजिकल ग्रोथ के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
अगला सवाल, मलेरिया जो होता है मादा एनाफिलीज से फैलता है, लेकिन इसकी खोज किसने की थी? देखिए मलेरिया की बात करेंगे, जैसा कि आप जानते हैं एडवर्ड जेनर, एडवर्ड जेनर जो कि ब्रिटेन से थे, तो इन्होंने इसकी खोज की सत्रह सौ छियानवे में। <clears throat> तो ये आप लोग की किसकी खोज की है? एडवर्ड जेनर ने दोस्तों यहाँ पर इसकी खोज की। लुइस पाश्चर ने रेबीज के टीके की। ओके, याद रखिएगा रॉबर्ट कोच ने आपकी हैजा और टीबी हो जाएगा, हैजा हो गया, टीबी हो गया, इसकी खोज की। और रोनाल्ड रॉस की बात करेंगे, इनका जन्म आपका अल्मोड़ा में हुआ था, जो कि ब्रिटिश डॉक्टर थे। बात समझ में आ रही है आपको? क्लियर है? बिल्कुल समझ में आ रहा है? कोई डाउट तो नहीं है? कोई दिक्कत हो बता दीजिएगा। आगे बढ़े, अगला सवाल, बीसीजी का जो टीका है दोस्तों, बीसीजी का टीका कितनी उम्र में लगाया जाता है? Bacillus Calmette Guerin, Bacillus Calmette Guerin टीका जन्म के पंद्रह दिनों के अंदर बच्चों को दिया जाता है। तो कोई बच्चा पैदा हुआ तो पैदा होने के पंद्रह दिनों के भीतर ही बच्चों को दिया जाना चाहिए बीसीजी का टीका। ठीक है, तो याद रखिएगा आपका सही जवाब हो जाएगा पंद्रह दिनों के अंदर। अच्छा, प्लेग किससे फैलता है? जीवाणु, प्रोटोजोआ, विषाणु सभी से। देखिए प्लेग जो होता है जीवाणु से फैलता है और यह आपका इंटोबैक्टीरिया यर्सिनिया पेटिटस द्वारा फैलता है और इस जीवाणु का नाम फ्रांसीसी स्विस वैज्ञानिक अलेक्जेंडर यर्सिन के नाम पर रखा गया है। <clears throat> ठीक है, तो जिनका भी आंसर आ रहा है बैक्टीरिया से, जीवाणु से, तो बिल्कुल राइट होगा। आपका सही जवाब हो जाएगा जीवाणु से। निम्नलिखित में से सबसे अच्छा अग्निशामक कौन है? देखिए दोस्तों, सबसे अच्छा अग्निशामक है कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड को सबसे अच्छा अग्निशामक माना जाता है। यह एक अक्रिय गैस है जो हवा में, हवा की तुलना में एक गैर दहनशील और भारी होती है और ऑक्सीजन से अधिक भारी होने के कारण आग को कंबल की तरह ढक देती है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा तो कि आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड से आग को बुझाते हैं और ऑक्सीजन आग को जलाने में सहायक है और आग को बुझाने में आपकी कौन सहायक है? कार्बन डाइऑक्साइड। बात समझ में आ रही है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। अब देखिए आपका अगला सवाल क्या है। एक व्यक्ति ने अस्सी रुपए प्रति रिम की दर से एक सौ बीस रिम कागज खरीदा, ढुलाई पर दो सौ अस्सी रुपए खर्च किए, चालीस पैसे प्रति रिम की दर पर चुंगी अदा की और कुली को बहत्तर रुपए दिए। अब उसे आठ परसेंट का लाभ प्राप्त करना है तो प्रति रिम कागज को कितने रुपए में बेचना होगा यह आपको निकालना है। अब अस्सी रुपए प्रति रिम खरीदा है, एक सौ बीस रिम कागज खरीदा है, एक सौ बीस रिम कागज की वैल्यू है अस्सी रुपए प्रति रिम, तो आठ बारह अट्ठे छियानवे सौ रुपए का उसने रिम खरीद लिया है। एक सौ बीस रिम की कीमत है छियानवे सौ रुपए, दो सौ अस्सी रुपए ढुलाई पर दिया।
दो सौ अस्सी रुपये दिया है ढुलाई पर, ढुलाई पर दिया है दो सौ अस्सी रुपये। चालीस पैसे प्रति रिम की दर से चुंगी अदा की है। अब 120 अगर रिम है और 40 पैसे, पैसे को 100 से डिवाइड किया तो रुपए आ गए, तो 40 पैसे 120 रिम पर चुंगी अदा की है, तो चुंगी कितनी गई? जीरो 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 जीरो, बारह चौक अड़तालीस रुपए, अड़तालीस रुपए की चुंगी अदा की है, ये भी एक तरीके का टैक्स होता है। बहत्तर रुपए कुली को दिए, कुली को कितना दिया है? कुली को बहत्तर रुपए दिए, तो टोटल कितने रुपए की हो गई है? ये रिम हो गई है आठ दो दस, आठ चार बारह, तेरह सात बीस, दो लगा छः चार दस, नौ और एक दस, तो इस रिम की कीमत हो गई है दस हजार रुपये। और इस रिम की कीमत दस हजार रुपये हो गई। रिम कितने? एक सौ बीस रिम, तो एक सौ बीस रिम की कीमत दस हजार रुपये हो गई है, जिस पर हमें फायदा उठाना है आठ परसेंट का। तो आठ परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए प्रति रिम की कीमत कितनी होगी? अब एक दस हजार रुपये है एक सौ बीस रिम की, तो एक रिम पर हमें फायदा कितना चाहिए? आठ परसेंट का फायदा चाहिए, बटे सौ। कितना फायदा लेना है? आठ परसेंट का, तो बटे सौ। एक दो तीन से एक दो तीन काट दिया, बारह से काटा बारह निमा एक सौ आठ, बात समझ में आ रही है आप लोग को, और नौ धाम नब्बे, तो नब्बे रुपए अगर आप प्रति रिम को बेचोगे, अगर आप <coughs> नब्बे रुपए प्रति रिम को बेचोगे तो आपका यहां पर एक रिम पर बेचने पर आपको आठ परसेंट का फायदा होगा। तो जिसका भी आंसर नब्बे रुपए आ रहा है बिल्कुल राइट है, सही जवाब होगा नब्बे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए। यदि कोई व्यक्ति 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करता है तो कुछ दूरी वह छह घंटे में तय करता है। अगर उसी दूरी को चार घंटे में पूरा करना हो तो उसकी गति कितनी होगी? भाई क्लास को शेयर कर देंगे सभी लोग, जितने भी लोग हैं क्लास को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और अपनी क्लास को मिलकर सभी लोग सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं। अब की बार रेलवे पार हो जाइए बिल्कुल तैयार, क्योंकि इस बार आ चुका है आपके साथ BSA Tricky Classes। तो देखिए दोस्तों तरीका समझिए, पहले निकालेंगे दोस्तों, आपको स्पीड दे रखी है, समय दे रखा है, दूरी कितनी है? दूरी है, चाल है चालीस, समय है छः, तो छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस किलोमीटर दूरी है। इस दूरी को चार घंटे में पूरा करना है, तो गति कितनी चाहिए? दूरी है दो सौ चालीस, समय है चार, चार छक चौबीस, तो चाल होनी चाहिए अब साठ किलोमीटर प्रति घंटा। बात समझ में आ रही है? तो बोलेंगे हाँ। तो आपका यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? <laughs> सिक्सटी होगा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर।
यदि कारोबार में पी आपका तीन महीने के लिए इक्यानवे सौ रुपये, क्यू आप लोगों का दो महीने के लिए अड़सठ सौ पच्चीस रुपये, आर आपका पाँच महीने के लिए इक्यासी सौ नब्बे रुपये का निवेश करता है। यदि कुल लाभ की राशि इकतालीस सौ अट्ठावन रुपये है तो क्यू को कितना लाभ मिलना चाहिए, ये आपको बताना है। आपको निकालना दोस्तों कि क्यू को कितना लाभ मिलेगा। तो ये आप लोग का इन्वेस्टमेंट पार्टनरशिप का क्वेश्चन है। पार्टनरशिप को बोलते हैं साझेदारी, और साझेदारी से पेपर में एक या दो सवाल आएगा। तो दो नंबर का टॉपिक है और इसको लगाएंगे रेशियो मेथड से। तो कैसे लगाएंगे देखिए, तीन लोग हैं पी क्यू आर। पी ने लगाए हैं तीन महीने के लिए इक्यानवे सौ रुपये अनुपात, क्यू ने लगाए हैं दो महीने के लिए अड़सठ सौ पच्चीस रुपये अनुपात, आर ने लगाए हैं पांच महीने के लिए इक्यासी सौ नब्बे रुपये लगाए हैं। आप जब आप इन तीनों को सॉल्व करोगे तो इसका रेशियो आ जाएगा दो अनुपात एक अनुपात तीन। तो काटने पीटने के बाद हमारी वैल्यू बचेगी दो अनुपात एक अनुपात तीन। तो हमें निकालना है दोस्तों क्यू को कितना लाभ मिलेगा। तो क्यू को लाभ का हिस्सा मिलेगा एक, टोटल तीन दो पाँच और एक छः में से रुपया कितना है आपका, लाभ का इकतालीस सौ अट्ठावन रुपये है। तो क्यू का हिस्सा कितना हो जाएगा देखिए, तो इसको मैंने काटा यहाँ पर छः से, छः छंग छत्तीस, ठीक है ना, छत्तीस पाँच ग्यारह, तो यहाँ पर पाँच बचेगा आप लोगों का, और छः निम चौवन एक बचा, छः तीन अट्ठारह, तो क्यू का हिस्सा हो जाएगा छः सौ तिरानवे रुपये। तो प्यारे साथियों इसमें क्यू का हिस्सा कितना होगा, तो क्यू का हिस्सा, खंडेलवाल जी गलत बता रहे हो, लालू गलत, कंचन गलत, चौधरी गलत, सब गलत। मैंने कितनी बार आपको समझाया है, क्यों पड़े हो दूसरों के चक्कर में, कोई नहीं है आपकी टक्कर में। क्यों पड़े हो दूसरे के चक्कर में, कोई नहीं है आपकी टक्कर में। अगर आप सवाल को लगाओगे स्वयं तो आपके नंबर ज़्यादा आ सकते हैं इन केस दूसरे के देखने में। दूसरा हमेशा आपकी लुटिया डुबेगा। अगर आपको बचना है, आगे बढ़ना है, सावधान रहें, सतर्क रहें और ऐसे तुक्केबाज लोगों से आप बिल्कुल दूर हो जाएं। ठीक है, तो जो मैंने तरीका आपको सिखाया उसको समझें, अप्लाई करें जीवन में, प्रैक्टिस करते रहें। तो जिनका भी आंसर आ रहा है छः सौ तिरानवे बिल्कुल राइट है। अगला सवाल <clears throat> दोस्तों, राम की आय श्याम की आय से सौ रुपये ज़्यादा है, यानी कि राम और श्याम का अंतर दे रखा है सौ रुपये। यदि राम और श्याम की औसत आय है आठ सौ पचास, तो आठ सौ पचास औसत है तो डबल हो जाएगा आठ सौ पचास का सत्रह सौ, यानी कि राम और श्याम का योग हो जाएगा सत्रह सौ हो जाएगा। तो हमें क्या बताना है, राम की आय, तो श्याम कटेगा, राम की आय आ जाएगी सत्रह सौ और एक अट्ठारह सौ, तो आर बराबर दो निमा अट्ठारह, नौ सौ बचेगा। तो राम की आय कितनी हो जाएगी, राम की आय आएगी नौ सौ रुपये। <clears throat> ठीक है, देख लीजिए।
<coughs> तो समझ में आ रहा है? परम सुंदरम परम सुंदरियो, ध्यान से समझते चलो, परम सुंदरो परम सुंदरियो, फटाफट देखो, समझ में आ गया। अगला सवाल, एक बॉक्स में दोस्तों, एक बॉक्स में एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं और सिक्कों की कुल संख्या है तीन सौ अठहत्तर और उनके मूल्यों का अनुपात दे रखा है तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात। तो सिक्कों के मूल्यों का अनुपात दे रखा है तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात। अब पहला वाला सिक्का है एक रुपए का, तो मैंने मल्टीप्लाई एक से कर दी। दूसरा है पचास पैसे का, तो पचास पैसे के डबल सिक्के मिलाएंगे तो एक रुपया बनेगा। पच्चीस पैसे के चार सिक्के मिलकर एक रुपया बनेगा। तो तेरह एकम तेरह, ग्यारह दूनी बाईस, सात चौक अट्ठाईस। तो यानी कि दोस्तों ये हो गया आपका एक रुपए के सिक्के, ये हो गया पचास पैसे के सिक्के और ये हो गया आपके अट्ठाईस पैसे के सिक्के, सॉरी चार आपके जो है पच्चीस पैसे के सिक्के। सिक्कों की संख्या तीन सौ अठहत्तर है, तो पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी होगी? तो पच्चीस पैसों वाले सिक्के हैं अट्ठाईस। ध्यान से समझे, हमें निकालना पच्चीस पैसे वाले सिक्कों की संख्या आपको अट्ठाईस दे रखी है। टोटल तेरह बाईस और अट्ठाईस कितना हो जाएगा? आठ दो दस तीन तेरह, दो दो चार दो छः, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन का सिक्सटी थ्री। तो तिरसठ में अट्ठाईस सिक्के हैं पच्चीस पैसे के, हमें वैल्यू निकालनी है तीन सौ अठहत्तर के सापेक्ष। तो तिरसठ <clears throat> आपका जाएगा दोस्तों यहाँ पर तीन छह अट्ठारह, तो भाई ये जाएगा आप लोग का यहाँ से छः बार में, और सिक्स एट जा फोर्टी एट, तो अट्ठाईस इंटू छः, अट्ठाईस इंटू छः, सिक्स एट जा फोर्टी एट, एक सौ अड़सठ सिक्के आ जाएंगे आपके। कितने पैसे के? पच्चीस पैसे के। तो पच्चीस पैसे के आपके कितने सिक्के होंगे? एक सौ अड़सठ सिक्के होंगे दोस्तों। तो आपका यहाँ पर सही जवाब क्या आ जाएगा? तो जिनका भी आंसर आ रहा है एक सौ अड़सठ बिल्कुल राइट है। तो जिसका भी क्लास में आंसर एक सौ अड़सठ आया है बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है। <coughs> बात समझ में आ रही है आपको? चलिए अब देखिए आपका अगला सवाल। एक व्यक्ति साठ साल की उम्र में रिटायर हो गया। मान लीजिए दोस्तों आपकी जॉब लग गई रेलवे में, साठ साल में आपको रिटायरमेंट मिल गई। मैं बहुत अंदर की बात पूछ रहा हूँ। एक व्यक्ति जो है साठ साल की उम्र में जो है आपका रिटायर हो जाता है, उसे अपनी सेवानिवृत्ति आयु के तीन बटा पाँच वर्ष सेवा की है। तो बताइए कि उसने अपनी नौकरी, उसने अपनी नौकरी किस आयु में शुरू की थी? दोस्तों मान लीजिए आप साठ साल में रिटायर हो जाते हो, लेकिन आपने सेवा की है तीन बटे पाँच, अपनी रिटायरमेंट आयु के तीन बटे पाँच सेवा की है, तो तीन बटा पाँच सर्विस की है, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस वर्ष आपने सेवा दी है।
छत्तीस वर्ष आपने सेवा दी है तो आपकी नौकरी जो है किस साल लगी होगी, किस आयु में लगी होगी? तो साठ में से छत्तीस घटा दो तो आपकी नौकरी लगी थी चौबीस साल में। चौबीस साल में आपकी नौकरी लगी और छत्तीस साल आपने सर्विस की और आप साठ साल के हो गए, आप रिटायर हो गए, आपको जो है चालीस से पचास लाख रुपया मिला और आपने अपना रुपया इन्वेस्ट किया, फिर आराम से मजे से जिंदगी बिताई। तो जिनका भी आंसर आ रहा है चौबीस साल, तो चौबीस साल की उम्र में आपकी नौकरी लगी थी, ठीक है। छत्तीस साल आपने सर्विस की और चौबीस साल की एज में आपकी नौकरी लगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पी क्यू आर किसी काम को साठ दिन में, सौ दिन में और अस्सी दिन में कर सकते हैं। काम को पूरा करने के लिए मिलकर काम करते हैं तो बाईस सौ छप्पन रुपए मिल जाते हैं इन लोग को। तो पी को कितने रुपए प्राप्त होंगे ये आपको बताना है कि पी का हिस्सा कितना होगा। देखिए पी का हिस्सा ज्ञात करने के लिए हमें दे रखा है पी, क्यू और आर. पी करता है साठ दिन में, क्यू करता है सौ दिन में, आर करता है अस्सी दिन में। इन सबका एलसीएम ले लिया बारह सौ। अब यहां पर आपका आ जाएगा साठ बीस जा बारह सौ, सौ बारह जा बारह सौ, अस्सी आपका अस्सी पंद्रह जा, ध्यान से समझते रहिए आप लोग, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो बारह सौ आ जाएगा, अस्सी पंद्रह जा बारह सौ, ठीक है। तो तीनों की क्षमता निकाल ली बीस बारह पंद्रह। अब हमें निकालना पी का हिस्सा, तो पी का हिस्सा निकालना है। पी का हिस्सा है बीस, टोटल बीस तीस चालीस पैंतालीस छियालीस सैंतालीस, सैंतालीस में से पी का हिस्सा बीस है, रुपए कितने हैं आपके बाईस सौ छप्पन रुपए, तो सैंतालीस हिस्से में बाईस सौ छप्पन को बांटना है। बात समझ में आ रही है आपको? तो इसको आप बांट दीजिए तो आपका यहां पर काटने पर राइट आंसर कितना बचेगा आपका? ध्यान से बिल्कुल देखते हुए, हर एक चीज को सीखते हुए, समझते हुए चलिए। बात समझ में आ रही है आपको? यस। तो आपका यहां पर आंसर आ जाएगा नौ सौ साठ। क्लियर है दोस्तों यहाँ पर? तो जिनका भी आंसर नौ सौ साठ आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, शाबाश। बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है ना? तो यहां तक तो कोई डाउट नहीं किसी को भी। क्लियर है दोस्तों? चार बार में जाएगा, आठ बार में जाएगा और अड़तालीस दूनी छियानवे, तो नौ सौ साठ आ जाएगा। तो जिनका भी आंसर नाइन सिक्सटी आ रहा है बिल्कुल राइट है। चलिए अब आपको निकालना है यूनिट डिजिट। छह की पावर दे रखा है छप्पन, लास्ट के दो डिजिट ले लेंगे, माइनस चार की पावर भी लास्ट के दो डिजिट छप्पन दे रखा है, क्योंकि छप्पन आपका चार से कट जाएगा तो पावर में चार लिख लेंगे, यानी कि छह की पावर चार, चार की पावर चार, छह की पावर चार का मतलब छह छंग छत्तीस, छह छंग छत्तीस, तो छह बचेगा, यूनिट डिजिट आपका छह आ जाएगा। और चार की पावर चार का मतलब चार चौक सोलह, सोलह सोलह दो सौ छप्पन, तो छह आ जाएगा, तो यूनिट डिजिट आपका जीरो आ जाएगा।
क्लियर है? तो जब आप <clears throat> जब आप इसको जो है जीरो अप्लाई करोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। समझ में आ रही है बात आपको? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या होगा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जीरो। क्लियर है? चलिए अब देखिए आपका अगला सवाल। दोस्तों, एक विक्रेता ने साइकिल का मूल्य हजार रुपए अंकित किया और उस पर 20%, 10%, 5% की क्रमिक discount देकर उसे बेच दिया और इस तरीके से उस विक्रेता ने 14% का लाभ कमाया। तो साइकिल का लागत मूल्य कितना होगा ये निकालना है। अब हजार रुपए अंकित मूल्य है, हजार रुपए अंकित मूल्य है, पहला discount है 20%, पहला 20%, दूसरा discount है 10%, दूसरा 10%, तीसरा discount है 5%, तो ये पिचानवे बटे सौ लिख लिया। तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक जीरो और काटा पांच आ गया। फिर दो चौक आठ, दो पंजे दस, पांच से काटा उन्नीस पंजे पिचानवे। अब नौ चौक छत्तीस इंटू उन्नीस, ठीक है ना, तो उन्नीस इंटू छत्तीस छह सौ चौरासी रुपए आ गया। यानी कि दोस्तों उस व्यक्ति ने छह सौ चौरासी में बेच दिया। <clears throat> ध्यान दीजिएगा। तो भाई अब देखिए दोस्तों, वस्तु की कीमत है छह सौ चौरासी, अब चौदह परसेंट लाभ कमाया है तो एक सौ चौदह परसेंट की वैल्यू है छह सौ चौरासी, तो एक परसेंट बराबर छह आएगा, तो सौ परसेंट की वैल्यू आ जाएगी दोस्तों छह सौ रुपए। यानी कि वस्तु का जो बोलते हैं लागत मूल्य सीपी कॉस्ट प्राइस, वो कितना आ जाएगा? तो वस्तु का लागत मूल्य आ जाएगा आपका छह सौ रुपया। तो जिनका भी आंसर 600 आ रहा है बिल्कुल राइट है। तो प्यारे साथियों, ये क्वेश्चन आंखों ही आंखों में लग जाएगा, क्योंकि छह सौ चौरासी, एक सौ चौदह छक छह सौ चौरासी और एक बराबर छह, तो सौ बराबर छह सौ, खेल खत्म। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए कोई राशि है, कोई राशि साढ़े बारह परसेंट की वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर दोगुनी हो जाती है, तो उस राशि के लिए कितना समय लगेगा? इस सवाल को लगाने के लिए मैं आपको देता हूं 20 सेकंड का टाइम। क्या आप 20 सेकंड में इस सवाल की रेल बना पाएंगे या फिर नहीं, जानने के लिए बने रहिए और देखते रहिए आज के एपिसोड BSA Tricky Classes पर। तो आपका समय शुरू होता है अब। अब हमारी अगली क्लास तो कल होगी, ठीक है। इसके बाद मैं आप लोग के लिए क्लास, अब आप लोग को जो है Adnan sir, Shivam sir, Jha sir classes कराएंगे। अब हमारी मुलाकात होगी, हमसे मुलाकात होगी सीधे मॉर्निंग में। <clears throat> चलिए टाइम सब। देखिए दोस्तों, साढ़े बारह परसेंट की राशि है, एक रुपए था, दो रुपए हो रहा है, एक रुपए की राशि थी, दो रुपए हो जाती है, तो एसआई कितना मिलेगा? तो ब्याज आपको एक रुपए मिलेगा। एक रुपए पर एक रुपए ब्याज मिलेगा, दो रुपया बन जाएगा। आपको समय निकालना, तो एसआई बराबर होता है P into R into T upon में हंड्रेड। तो एक रुपये ब्याज के हो गए, एक रुपये राशि के हो गए, आर दे रखा है साढ़े बारह, साढ़े बारह का मतलब होता है पच्चीस बटे दो, पच्चीस बटे दो का मतलब साढ़े बारह, समय निकालना है बटे में हंड्रेड, बटे में हंड्रेड, पच्चीस चौक सौ, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, तो टी बराबर आपका आठ ईयर हो जाएगा। तो समय कितना आ जाएगा? आठ वर्ष। ठीक है, तो जिनका भी आंसर आठ साल आ रहा है बिल्कुल राइट है, आपका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों आठ साल हो जाएगा। <laughs> ठीक है, आप भेज दो। कल से मैथ का क्या, मैथ के भी और भी खतरनाक क्वेश्चन लाएंगे, एडवांस के क्वेश्चन भी लाएंगे। आप बीस हजार दो, कल से और खतरनाक क्वेश्चन लेकर आएंगे। बच्चों को देखो क्या कह रहे हैं, सर बीस हजार लो, कल से गणित मत लाना है। चलिए अगला सवाल देखिए, अगला सवाल देखिए दोस्तों, कोई व्यापारी किसी किस्म के 20 किलोग्राम चावल चौदह रुपए प्रति किलोग्राम की दर पर और अन्य किस्म के 40 किलो चावल 10 रुपए प्रति किलोग्राम की दर पर खरीदता है और उन्हें मिला देता है। वह एक तिहाई भाग को साढ़े बारह में बेचता है, एक तिहाई भाग को साढ़े बारह में बेचता है। तो बताइए कि शेष मिश्रण को, शेष मिश्रण को किस कीमत पर बेचे कि संपूर्ण परिव्यय पर 25% का फायदा मिले। अब देखिए, समझिए, 20 किलो चावल चौदह रुपए के हिसाब से खरीदे तो 20 इंटू चौदह प्लस 40 किलो चावल दस रुपए के हिसाब से खरीदे, 40 किलो चावल दस रुपए प्रति किलोग्राम के हिसाब से खरीदे और उनको मिला दिया, तो कितना हो गया, चौदह दूनी अट्ठाईस, दो सौ अस्सी, ठीक है ना, और ये हो जाएगा चार सौ, दो सौ अस्सी और चार सौ, तो ये हो जाएगा छः सौ अस्सी रुपये। तो छः सौ अस्सी रुपये के चावल खरीद लिए हमने, छः सौ अस्सी के चावल खरीद लिए हैं, लेकिन अब हमें इन सारे चावल पर 25% का फायदा लेना है। यानी कि दोस्तों 680 रुपए के चावल पर 25% का फायदा लेना है, तो कितने की बेचेंगे? 25 पंजे 125, 25 चौक 100, 4 से काटा 4 एकम 4, सत्तर अट्ठाईस जीरो जीरो, सत्रह पंजे पिचासी, यानी 850 रुपए में बेचेंगे। तो ये है आपका सीपी और ये है आपका एसपी, यानी 680 रुपए के चावल को आप 850 में बेचोगे टोटल, लेकिन आपने चावल का एक तिहाई साढ़े बारह में बेच दिया, तो टोटल चावल है कितना, 20 किलो और 40 किलो 60 किलो, टोटल 60 किलो चावल है। अब आप लोगों ने 60 किलो का एक तिहाई यानी कि दोस्तों 20 किलोग्राम, 20 किलोग्राम चावल साढ़े बारह का बेच दिया।
तो यानी कि ढाई सौ रुपए का चावल आप बेच चुके हैं। तो बाकी चावल की कीमत कितने होनी चाहिए? आठ सौ पचास रुपए में से आपने ढाई सौ रुपए का चावल बेच दिया है ढाई रुपए में, साढ़े बारह रुपए में, सॉरी। तो साढ़े बारह में आपने ढाई सौ रुपए का चावल बेच दिया है बीस किलो। अब बचा कितना है? चालीस किलो चावल, उसकी कीमत कितनी होगी? तो ज़ीरो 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 पांच पांच ज़ीरो आठ में दो गया छह सौ। तो बाकी का चालीस किलो चावल आप कितने में बेचोगे? चालीस किलो चावल आप छह सौ में बेचोगे, यानी कि प्रति किलोग्राम का रेट आ जाएगा छह सौ बटे चालीस, ज़ीरो ज़ीरो उड़ा दिया छह, चार एकम चार और चार पंजे बीस, तो पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम। तो बाकी का दोस्तों जो चावल है आप कितने में बेचोगे? अगर आप बाकी के चावल को पंद्रह रुपए के भाव से बेचोगे तो आपको इस संपूर्ण चावलों पर कितने का फायदा मिलेगा? आपको संपूर्ण चावल पर 25% का फायदा मिलेगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या है। दोस्तों अब देखिए रीजनिंग के सवाल देखते हैं। मैथ के बाद कुछ हम लोग रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। तो किसी कूट भाषा में निम्नलिखित अक्षर एक विशेष रूप से कोडित किए गए, तो ये जो आपको वैल्यू दे रखी है इसका कोड क्या होगा? अब समझिए दोस्तों, ये आपका जी नंबर पे आ रहा है, ये आपका ए का कोड दे रखा है, ये आपका आर का कोड दे रखा है, ये आप लोगों का डी का कोड दे रखा है, ये आप लोगों का दोस्तों देखिए ई का कोड दे रखा है, देखिए ई का कोड दे रखा है ई, और ये आप लोगों का एन का कोड दे रखा है एन का। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी garden, G A R D E N. तो अगर आप लोगों में से किसी का भी आंसर गार्डन आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, बिल्कुल करेक्ट है। प्यारे साथियों आपका यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? गार्डन हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सही विकल्प है? अगर आप पहला वाला ऑप्शन देखिए, पहले अगर आप डिवाइड रख दें, बराबर कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, तो क्या वैल्यू सेटिस्फाई करेगी? देखिए छियानवे बटे छः बराबर आठ दूनी सोलह, तो छः एकम छः, छः छंग छत्तीस, सोलह बराबर आठ दूनी सोलह, तो सोलह बराबर सोलह आ गया, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, तो left hand side right hand side बराबर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हे परम सुंदरम और परम सुंदरियों, जिनका भी आंसर आ रहा है ए, यही होगा परम सत्य आंसर। समझ में आ गया? अगला सवाल, कुछ आपके समीकरण जो हैं किसी विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, तो उसी आधार पर प्रश्न में हल ना किए गए समीकरण के लिए चार विकल्पों में सही उत्तर चुनिए। अब आप देखिए बारह आठ तीन सौ नब्बे, सात पाँच एक सौ चौंतीस, बारह पाँच कितना आएगा निकालिए।
अब देखिए बारह और आठ, बारह और आठ बीस होता है, बीस का स्क्वायर चार सौ, चार सौ में दस घटाया ये तीन सौ नब्बे आ गया, ये लिखा हुआ। सात और पाँच बारह हो गया, सात प्लस पाँच बारह हो गया, बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, दस कम करेंगे तो एक सौ चौंतीस आ जाएगा। सेम देखिए पाँच और बारह सत्रह हो जाएगा, तो पाँच प्लस बारह सत्रह होगा, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी होगा, दो सौ नवासी में अगर आप दस घटाओगे, दो सौ नवासी में दस घटाओगे तो टू सेवन नाइन आ जाएगा, उन्यासी। तो जिनका भी आंसर आ रहा है टू सेवन नाइन, यही होगा इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर। तो आप लोगों का यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टू सेवन नाइन। दिए हुए विकल्पों में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। अब आप लोगों को क्या करना है, लुप्त संख्या ज्ञात करनी। एक दो चार तीन पचास, तीन चार पाँच दो सत्तर, सात चार नौ तीन, यहां से क्या आएगा देखिए, इन सबको जोड़िए आप लोग, ऐड कर दीजिए दोस्तों, ऐड कीजिए, ऐड कीजिए, दो और एक तीन, तीन तीन छः चार दस, तो दोस्तों ऐड करने पर दस आ गया, उसकी पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऐड करने के बाद पाँच से मल्टीप्लाई कीजिए, पचास आ जाएगा। अब इधर देखिए दोस्तों, पाँच चार नौ, नौ दो ग्यारह, तीन चौदह, चौदह पंजे सत्तर हो जाएगा। सेम आप इनको ऐड कर दीजिए यहाँ पर, तो सात चार ग्यारह, नौ बीस और तेईस, तो तेईस की अगर पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, ठीक है। तो ऑल जो कॉलम दे रखे हैं इन कॉलम को जोड़ना है, और जोड़ने के बाद अगर आप पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो यहाँ से आपकी वैल्यू आ जाएगी एक सौ पंद्रह। तो जिसका भी आंसर आ रहा है एक सौ पंद्रह बिल्कुल राइट है। <clears throat> तो इस तरीके से अगर हम सवाल की बात करेंगे तो हमारा यहाँ पर सही जवाब कितना हो जाएगा, एक सौ पंद्रह होगा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है ना, क्लियर है भाई? क्लास को शेयर कर दीजिए सभी लोग, जितने भी लोग क्लास में आए हो फटाफट एक बार शेयर कर दीजिए क्लास को जल्दी से, जो है आप लोग तीन सौ पचास, साढ़े तीन सौ के पार लेकर चलो फटाफट से, जल्दी जल्दी। आइए अगला सवाल एकदम लल्लन टॉप आपके सामने है, क्या आप इस सवाल का जवाब दे पाएंगे? चलिए दोस्तों, क्या आप जिंदगी भर की कमाई करोड़ों में जीत कर ले जाएंगे या फिर नहीं? तो आइए देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा इस सवाल का क्या होगा सही जवाब।
ओके, टाइम सब। देखिए दोस्तों, नीचे एक घन ब्लॉक की दो स्थितियाँ दी गई हैं। हर फलक पर कुछ छोटे त्रिभुज बने हुए हैं। घन की एक अन्य स्थिति में यदि तले पर एक त्रिभुज है, अगर तले पर आपका एक त्रिभुज है तो शीर्ष फलक पर आपके कितने त्रिभुज होंगे? तो शीर्ष फलक पर कितने त्रिभुज होंगे? देखिए, अगर तले पर एक है तो देखिए यहाँ पर आपका तीन है, तीन के बाद आपका पांच है, पांच से आपका चार आ रहा है, यानी कि दोस्तों पहले तीन है, तीन से पांच है, पांच से चार है, इधर तीन है, तीन से छः है और छः से दो है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्वेश्चन के नीचे चार के नीचे दो आ जाएगा, पांच के नीचे छः आ जाएगा। अब तीन के नीचे तीन तो होगा नहीं, बचा क्या आपका? देखिए दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छः हो गया, बचा क्या? एक बचा। तो तीन के नीचे आपका बचा क्या? एक आ जाएगा। तो अगर आपका एक त्रिभुज है तले पर, अगर तले पर आपका एक त्रिभुज है देवराज, तो उसके ऊपर आपका तीन आ जाएगा। तो जिनका भी आंसर तीन आ रहा है बिल्कुल राइट है, सही जवाब हो जाएगा तीन। अगर बॉटम पर आपका तीन है तो टॉप पर आपका क्या होगा? एक होगा, ठीक है। और अगर बॉटम में एक है तो टॉप पर क्या होगा? तीन होगा। चलिए अगला सवाल देखिए, पासे वाला सवाल है ये वाला भी। चार उत्तर आकृतियों में से, ध्यान दीजिए, चार उत्तर आकृतियों में से एक ही लिखा तो है जनाब, ये लिखा है एक त्रिभुज, मैंने लिखा ना एक त्रिभुज हो तो। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। चार उत्तर आकृतियों में से उस आकृति को चुनिए जो प्रश्न आकृति को डिब्बे में मोड़ने पर बनेगी। तो यहां पर आपका इससे आपका ये आ रहा है, इससे आपका इसके पीछे ये आएगा, इसके पीछे ये आएगा। अब दोस्तों ये वाला सर्कल कहीं पर भी मौजूद नहीं है तो पहला बनेगा नहीं, ये वाला स्टार कहीं पर भी देने रखा तो ये भी नहीं बनेगा। अब या तो ये आएगा या तो ये आएगा, लेकिन इस वाले में आपको ये जो आपको दे रखा है अंदर सर्किल, ये सर्किल जो आपको दिया गया व्हाइट दे रखा है, जबकि देखिए दोस्तों अंदर जो आपका सर्किल है, अंदर वाला सर्किल जो है आपका बिंदु वाले पॉइंट में है, जैसा कि इसमें दिखाई गया। ओके, तो एक आपका स्टार आ जाएगा, स्टार आ गया, एक आपका इन दोनों में से आ जाएगा, आ गया, और एक आपका ट्रायंगल आ जाएगा, आ जाएगा। तो आपका इस वाले सवाल का प्रयोग करके कौन सा शब्द बनेगा, सॉरी कौन सा डाइस बनेगा, तो इसका फिगर डाइस वाला बनेगा आपका बी वाला, ठीक है। तो डी वाला भी गलत है, क्यों गलत है? क्योंकि यहां पर आपका कैसा दे रखा है, ये अंदर खाली दे रखा है, जबकि डॉट शेप आएगी, ये वाली शेप आएगी डॉट वाली, ना कि ये शेप आएगी। तो डी वाले भी गलत हो गया।
बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत, कोई टेंशन, कोई परेशानी? <clears throat> आंखों ही आंखों में लगने वाले सवाल हैं। तो ये अभी आप लोगों का आई टेस्ट चल रहा है। मैं भी तो देखूं कि कौन कौन तिरछी नजरों तिरछी नजरों से सवालों को सॉल्व कर रहा है आजकल, ठीक है ना। तो आई टू आई कांटेक्ट चाहिए सवालों को लगाने के लिए। तो जिनका भी आंसर आ रहा है बी वाला बिल्कुल परफेक्ट है, आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला सवाल है आपके सामने, धार्मिक विचारों से विचारों वाले, धार्मिक विचारों वाले और ईश्वर से डरने वाले लोग धोखा नहीं देंगे। दोस्तों क्या बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। धार्मिक विचारों वाले और ईश्वर से डरने वाले लोग, धार्मिक विचारों वाले और ईश्वर से डरने वाले लोग धोखा नहीं देंगे। ये कौन सी किताब में लिखा है मुझे नहीं मालूम, लेकिन मान लीजिए, मान लीजिए जो ईश्वर को मानते हैं या ईश्वर से डरते हैं, जो धार्मिक विचारों को मानते हैं, वो लोग आपको धोखा नहीं देंगे। इसका मतलब मैं क्या बताऊं कि धोखा देने वाले सारे नास्तिक पड़े हुए हैं जिन जमाने में, तो सारे जमाने में जो धोखा देने वाले लोग हैं वो नास्तिक हैं, ऐसा नहीं है। कुछ नास्तिक भी हैं, कुछ आस्तिक भी हैं। धोखा कोई भी दे सकता है, कोई भी प्राणी, कोई भी जानवर, कोई भी जीव, कोई भी जंतु आपको धोखा दे सकता है, कभी भी दे सकता है, किसी भी वक्त, किसी भी समय दे सकता है। तो ये जरूरी नहीं है कि धोखा देने वाले लोग नास्तिक हैं, लेकिन हाँ ये बात बहुत जरूरी है कि जो धर्म है, धर्म ये सद्गुणों को विकसित करता है। ये चीज आपको बताई जा रही है कि जो धर्म है ये सद्गुणों को विकसित करता है, इसलिए वो लोग, ज्यादातर लोग धोखा नहीं देते। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा केवल सेकंड। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों आ, केवल सेकंड बिल्कुल परफेक्ट है। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा केवल सेकंड होगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है केवल सेकंड बिल्कुल राइट है। अब ऐसे ही एक सवाल और है, एक सवाल आपको यह दे रखा है कि भारत एक बहुभाषी देश है। भारत में हिंदी, मलयालम, कन्नड़ करीब करीब 22-23 भाषाएं आप लोग की बोली जाती हैं। भारत में अलग अलग जगह पर अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं, जबकि हिंदी जो है भारत की राष्ट्रभाषा है। हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है। आपको दो चीजें दे रखी है कि भारत एक बहुभाषी देश है, हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है। तो ऐसे में आपका निष्कर्ष क्या होगा? क्या सभी भारतीयों को अनेक भाषाएं सीखनी चाहिए? भाई क्या मतलब दोस्तों क्या है, अब भारत में कन्नड़ बोली जा रही, तमिल बोली जा रही, तेलुगु बोली जा रही, इंग्लिश बोली जा रही, हिंदी बोली जा रही, तो क्या हम लोग सारी भाषा सीखेंगे? भाई इतना टाइम थोड़ी ना हमारे पास है। हिंदी सीखने में जमाने लग गए, बचपन से लेकर अब तक हिंदी सीखते हुए आ रहे हैं, फिर इंग्लिश सीख ली, अब अलग अलग भाषा सीखेंगे तो टाइम बहुत लगेगा। तो सारी भाषाएं सीख लेनी चाहिए, तो ये बात आपकी सही नहीं है। कॉमन लैंग्वेज है इंग्लिश, इंग्लिश सीखेंगे खेल खत्म करेंगे। दूसरी चीज, भारतीय होने के लिए हिंदी सीखनी होगी, ऐसा भी नहीं है।
अगर आपको इंग्लिश आती है, कन्नड़ आती है, तमिल आती है, तेलुगु आती है, जरूरी नहीं हिंदी आती हो। तो भारतीय होने की पहचान नहीं कि आपको हिंदी आती हो, तो ये भी बात गलत हो गई। तो ना तो पहला वाला सही होगा ना आपका दूसरा सही होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ना तो पहला और ना ही आपका दूसरा, नन, ना तो पहला और ना ही दूसरा, तो दोनों ही आपके गलत हो जाएंगे। चलिए अगला सवाल देखिए। संगीतकार, वादक और वायलिन वादक। आपको क्या याद रखा है? संगीतकार, वादक और वायलिन वादक। देखिए संगीतकार में आपके बजाने वाले आ गए, अब बजाने वाले में आपके वायलिन बजाने वाले आ गए, तो इसके अंतर्गत ही आएगा। तो अगर हम इस सवाल की बात करेंगे तो सब एक के अंदर एक आएगा। देखिए म्यूजिशियन, म्यूजिशियन में आप लोगों के प्लेयर आ जाएंगे और प्लेयर में आपके वायलिन वाले आ जाएंगे, क्योंकि वायलिन बजाने वाले हैं तो एक तरीके से वादक, तो वादक के अंतर्गत ही तो आएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए वाला। तो जिसका भी क्लास में आंसर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है। प्यारे साथियों, आप लोगों का इस सवाल का जो राइट आंसर होगा ये आपका क्या हो जाएगा? तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रश्न चिन्ह की जगह सही आकृति की पहचान कीजिए। अब दोस्तों आपको क्या करना है, प्रश्न चिन्ह की जगह सही आकृति की पहचान कीजिए और यहां से आप लोग बताइए कि आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा। <clears throat> तुक्के वाली क्लास जो है <clears throat> हम बता दे रहे हैं दोस्तों, देखिए तुक्के वाली क्लास जो चलती है आपकी 31 दिसंबर के बाद से और 1 जनवरी से पहले तक चलेगी। तुक्के वाली जो क्लासेस हैं 31 दिसंबर के बाद से और 1 जनवरी से पहले तक चलेंगी, उसके बाद नहीं चलेंगी, ठीक है ना। तो 31 दिसंबर के बाद और 1 जनवरी से पहले तक आपकी तुक्के वाली क्लासेस चलेंगी, तो बस तभी आप क्लासेस देखने आएगा। अगर आपको सीखना है तो प्रैक्टिस कीजिए। देखिए ट्रायंगल था चतुर्भुज हो गया, तीन था चार हो गए, लेकिन सिंगल था डबल हो गए, तीन था चार हो गए, सिंगल था डबल हो गए। अब चार है तो पांच हो जाएंगे, पांच हो जाएंगे, सिंगल है तो डबल हो जाएंगे, सिंगल है तो डबल हो गए, चार से पांच हो गया, तीन से चार हो गया, तीन का चार, चार का पांच, सिंगल डबल सिंगल डबल, खेल खत्म। तो आपका सही जवाब क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर आपका आ जाएगा सी वाला। तो जिनका भी आंसर आ रहा है सी, बिल्कुल परफेक्ट है, आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला। चलिए अगला सवाल है आपके सामने, इसको देखिए दोस्तों। एक पार्क है, पार्क के चित्र में वर्ग उस क्षेत्र को दर्शाता है, वर्ग जो है आपका उस क्षेत्र को दर्शा रहा है कटहल के जहां पेड़ लगाए गए। तो वर्ग में दोस्तों लगा है कटहल, कटहल लगा है वर्ग में, कटहल कटहल लगा है वर्ग में। आम के पेड़ लगे हैं व्रत में, व्रत में लगे हैं आम के पेड़। त्रिभुज लगा है नारियल का पेड़, नारियल वाले त्रिभुज के पेड़ हो गए। तो उस साझे को कौन सी संख्या दर्शा रही जो सभी पेड़ों लगाए जिसने। अब इन तीनों में कॉमन आ रहा है तीन, दोस्तों देखिए तीन आपका इसमें भी आ रहा है, सर्किल में भी आ रहा है, ट्रायंगल में भी आ रहा है, तो कॉमन नंबर तीन है, तो तीनों पेड़ों से बंधा हुआ जो है आपका, तो ये आपका हो जाएगा तीन। तो जिस किसी का भी आंसर तीन आ रहा है बिल्कुल राइट है, बहुत बढ़िया। तो जिनका भी आंसर तीन आ रहा है बिल्कुल राइट है। चलिए अगला सवाल है आपके सामने, इसको देखिए दोस्तों, सभी फूल नीले हैं और नीले का मतलब गुलाबी है। अच्छा देखिए सभी फूल नीले हैं और नीले गुलाबी हैं, तो नीले नीले कट जाएगा क्योंकि ए प्लस ए बराबर क्या होता है, ए प्लस ए बराबर ए होता है। तो सभी फूल गुलाबी हैं, सभी फूल गुलाबी हैं, सभी फूल गुलाबी हैं, तो तीसरा वाला सही हो गया। अगर सभी फूल गुलाबी हैं तो ए को आई में बदल सकते हैं, तो कुछ गुलाबी फूल होंगे, कुछ गुलाबी फूल होंगे, तो कुछ फूल गुलाबी हो गए। अगर सभी फूल गुलाबी हैं तो कुछ गुलाबी फूल होंगे और कुछ फूल गुलाबी होंगे, पहला सही, तीसरा सही। अब फूल नीले, फूल ये, नीले ये, ध्यान से समझ समझ के करते रहिए। अब दोस्तों देखिए क्या है, सभी फूल नीले हैं तो कुछ नीले फूल होंगे और कुछ फूल नीले होंगे, ये वाला भी सही कर दिया। तो मतलब दोस्तों क्या है, सारे के सारे, पहला दूसरा तीसरा, तो जिनका भी आंसर आ रहा है पहला दूसरा और तीसरा, ध्यान दीजिए पहला दूसरा तीसरा सही है, लेकिन विकल्पों में आपका दूसरा देने रखा है, तो पहला और तीसरा वाला सही है, बाकी तो कोई ऑप्शन सही है नहीं। बाकी इसका राइट परम सत्य आंसर आएगा परम सुंदरम और परम सुंदरियो ऑल। तो जिनका भी आंसर ऑल आ रहा है बिल्कुल सही है, ऑल वाले बिल्कुल लल्लन टॉप जवाब दिए हैं, सभी के लिए तालियां हो जाए। दोस्तों क्लास में जितने भी लोग हैं जिनका भी आंसर आया है सभी, इन सभी के लिए आप तालियां बजाइए, इन सबका मनोबल बढ़ाते रहिए। बहुत बढ़िया कर रहे हैं, शाबाश, क्या बात है, टुस्सी छा गए सारे के सारे आज। अब देखिए आपका अगला सवाल दोस्तों, रीजनिंग के साथ साथ अब हम लोग आते हैं जनरल अवेयरनेस पर एंड जीए पर, जीके पर एंड करंट अफेयर पर। करंट अफेयर के सारे क्वेश्चन मैंने कंप्लीट कराए हैं बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज पर। तो बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज की जितनी भी क्लासेस मैंने कंप्लीट कोर्स करा दिया है पूरा, एक से लेकर करीब करीब <coughs> 126 वीडियोस हैं जिसमें पूरी करंट अफेयर है 2019, 20 और 21 की। बाकी मैं समय समय पर आपको रिवीजन सेशन कराता रहूंगा। तो चलिए अब आप मुझे बताइए, <coughs> उस्ताद बिस्मिल्लाह खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? देखिए बिस्मिल्लाह खान, बिस्मिल्लाह खान जी का जो संबंध है वो किससे है? ये एक सहनाई वादक है, सहनाई वादक जो शादी में बजाई जाती है। लालू जी ध्यान दीजिए, ठीक है। तो जिनका भी आंसर आ रहा है आपका सहनाई, तो बिल्कुल राइट होगा, सही जवाब होगा आपका सहनाई। अगला सवाल दोस्तों, विलासिता की वस्तुओं की मांग की लोच कितनी है? सभी लोग यहां पर ध्यान दीजिए, विलासिता की <clears throat> विलासिता की वस्तुओं की मांग की लोच क्या है? हम्म ये एक से ज़्यादा होती है। तो जिसका भी आंसर आ रहा है एक से ज़्यादा, बिल्कुल करेक्ट होगा। आपका सही जवाब होगा एक से ज़्यादा। मंत्री परिषद के आकार एवं सदस्यता के बारे में निर्णय कौन करता है? देखिए, मंत्री परिषद का जो आकार है, उसकी मेंबरशिप है, तो इसके बारे में डिसीजन लेने का जो अधिकार है ये है प्राइम मिनिस्टर के पास, जो कि इसका मुखिया होता है। मंत्री परिषद का मुखिया होता है प्रधानमंत्री, जो कि हमारे मोदी साहब हैं। तो यहाँ पर मंत्री परिषद का आकार छोटा होगा, बड़ा होगा, किसको मेंबरशिप मिलेगी, किसको नहीं मिलेगी, किसको कौन सा पद मिलेगा, तो ये सारे डिसीजन आप लोग के किसके पास हो गए? प्राइम मिनिस्टर के पास हो गए। तो आपका राइट आंसर पीएम हो जाएगा। मसालों का उद्यान, देखिए मसालों की नगरी, मसालों का उद्यान, मसालों वाला राज्य, कहाँ पर मसाले आते हैं? केरल में। तो आपका सही जवाब केरल हो जाएगा। ओके, तो मसालों का राजा जो है आपका राज्य कौन सा है? तो ये राज्य आपका केरल हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, अधिकांश मंगोलियाई आक्रांता किसके शासनकाल में आए थे? हाँ, तो बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग, आपका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। तो जिनका भी आंसर आ रहा है अलाउद्दीन खिलजी, बिल्कुल सही है, सही जवाब होगा आपका अलाउद्दीन खिलजी। उस स्तंभदार भवनों को क्या बोलते हैं जिसमें बौद्ध भिक्षु पूजा करते हैं? देखिए, जहां पर बौद्ध भिक्षु पूजा करते हैं उस स्थान को बोलते हैं चैत्य। चैत्य जो है आपका एक सिरे पर स्तूप के साथ एक बौद्ध पूजा स्थल है या प्रार्थना सभा भवन है जिसका निर्माण भक्तों के अधिक संख्या में एकत्रित होने के लिए किया गया। तो जिनका भी आंसर आ रहा है चैत्य, तो बौद्ध भिक्षु के पूजा स्थान को बोला गया है चैत्य। ठीक है। कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों कहां से गुजरती हैं? दोस्तों कर्क रेखा और मकर रेखा मुख्यतः भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण में तेईस डिग्री अक्षांश पर स्थित हैं और दोनों रेखाएं ये अफ्रीका से होकर गुजरती हैं, इसलिए इसे उष्णकटिबंधीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। क्या आपको पता था कि अफ्रीका को दोस्तों क्या है? उष्णकटिबंधी, उष्णकटिबंधीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है अफ्रीका को, क्योंकि कर्क रेखा और मकर रेखा ये दोनों ही रेखाएं यहां से गुजरती हैं। तो ऐसे में आपका सही जवाब क्या होगा? कहां से गुजरती हैं? अफ्रीका से। वैश्विक प्रतिभा, वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2019 में भारत की रैंक क्या थी, जो कि हाल ही में दावोस में विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक में जारी की गई?
तो इसमें रैंक है हमारे भारत की अस्सीवें नंबर पे हमारा इंडिया है और इसमें सिंगापुर, अमेरिका, नॉर्वे और डेनमार्क। देखिए स्विट्जरलैंड इसमें शीर्ष पर है, जबकि सिंगापुर, अमेरिका, नॉर्वे और डेनमार्क ये टॉप फाइव कंट्री में शामिल है। तो जिनका भी आंसर आ रहा है भारत अस्सी नंबर पे है। नंबर एक पर आपका देश हो जाएगा दोस्तों स्विट्जरलैंड। तो जिनका भी आंसर आ रहा है स्विट्जरलैंड इसमें नंबर एक पर है, टॉप पर है, जबकि हमारा भारत जो है इसमें आपके अस्सीवें स्थान पर है। क्रिसिल द्वारा जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक वित्तीय वर्ष सत्रह अठारह में जीडीपी संदर्भ में राज्यों के बीच आपस में समानता है। किसमें? देखिए दोस्तों, अगर हम देखेंगे जीडीपी के हिसाब से ग्रोथ में तो इसमें आपका ओडिशा और झारखंड आपका राज्य आ जाएगा। ओके, लेकिन ये ओडिशा झारखंड आपका रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि 11.3 परसेंट जीडीपी है और 11.2 परसेंट जीडीपी है और ये है आपकी बिहार और आंध्र प्रदेश की। दोस्तों क्रिसिल रिपोर्ट के मुताबिक बिहार और आंध्र प्रदेश की 17-18 में जीडीपी वृद्धि के मामले में ये राज्य आप लोगों के सबसे ऊपर रहे हैं, जहां की जीडीपी ग्रोथ आपके 11.3 परसेंट और 11.2 परसेंट दर्ज की गई है। तो ऐसे में आपका राइट आंसर हो जाएगा बिहार और आंध्र प्रदेश होगा। डी वाला गलत दे रखा है। रेलवे द्वारा इस प्रश्न को निरस्त कर दिया गया था, जिसका एक नंबर सभी को दिया गया था 2018 के पेपर में। क्योंकि बिहार की अगर हम बात करेंगे तो ये आप लोग का दे रखा है ग्यारह तीन और आंध्र प्रदेश का दे रखा है ग्यारह दो, ये ग्यारह तीन है परसेंटेज में, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। तो अगर ये क्लास आपको इंपॉर्टेंट लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, अपनी क्लास को मिलकर सपोर्ट करते रहें। और कल से मैं आपके लिए खजाना लेकर आ रहा हूँ। कल से अगर हमारी क्लासेस होंगी तो बिल्कुल तैयार रहेगा। कल का खजाना लूटने के लिए सभी लोग तैयार रहें। कल का खजाना लूटने के लिए सभी लोग तैयार रहें। अब मैं आपको डेली जो है दो पेपर कराऊंगा। एक पेपर सौ प्रश्नों का पूरा होगा और दूसरा पेपर जो सौ प्रश्नों वाला होगा इसको मैं तीन भागों में कराऊंगा। तीस क्वेश्चन आपके मैथ के अलग, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा, तीस क्वेश्चन रीजनिंग के अलग कराऊंगा और चालीस क्वेश्चन आपके जीके और साइंस के मिलाकर कराऊंगा, जो कि आपके 2021 के लेटेस्ट पेपर से मैं कराऊंगा। तो रेलवे के मुझे सारे पेपर मिल चुके हैं, अब मैं सारे पेपर कल से आपको शुरू कर रहा हूं। और क्लासेस अगर आपको पसंद आ रही हो हमारी तो वीडियो को सभी लोग मिलकर शेयर करें। तो कैसे लगी आज की ये लल्लन टॉप क्लास, उम्मीद करता हूं बहुत मजा आया होगा। ओके, तो मुश्किलों के सामने हार नहीं माननी है, लगे रहना है, डटकर सामना करना है, क्योंकि हारा वही जो लड़ा नहीं। तो जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। परम सुंदरम और परम सुंदरियों, मुलाकात होगी आप लोगों से अब कल सुबह की बहुत ही शानदार क्लासेस के साथ। तब तक के लिए मेरे प्यारे साथियों नमस्कार, जय बीएसए, जय BSA CLASS. और आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।